अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है कि सब ठीक हैं। ओके गाइस, आज हम प्रैक्टिकल्स कंटेंट देखेंगे अबाउट द पैरासाइटोलॉजी, और हम आपको सिर्फ प्रैक्टिकल कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, समझाने वाले नहीं हैं। बट मैं आपको पेपर पैटर्न बता सकता हूँ, वाइवा में बता सकता हूँ और किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। ओके गाइस, यहाँ पे देखिए आपका practical number one, methods of collection, preservation and transportation of parasitic material. तो सबसे पहले आपको पता है कि आपको मटेरियल रिक्वायर्ड मुकम्मल तौर पे याद करना होता है। उसके बाद कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन चाहिए जो कि वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। उसके बाद आपको क्या फाइंड करना है, आपको प्रोसीजर को फॉलो करना होता है। राइट मेरे बच्चे, इधर देखें जो भी है, यानी कि अगर कोई बच्चा इसको कॉपी कर रहा है प्रैक्टिकल नोटबुक बनाने के लिए, तो वो उसके लिए बेहतरीन सोल्यूशन यही है कि वो मोबाइल पे जाए, वहाँ पे जाके अपने स्क्रीनशॉट रेडी कर ले, स्क्रीनशॉट ले ले या वीडियो को पॉज करके इसको मुकम्मल तौर पर लिख लें। लेकिन लिखना खुद है, कोशिश करनी है। उसकी एक वजह होती है कि जब आप खुद हाथों से गुजारेंगे आपके लिए फ़ायदेमंद वो साबित हो सकता है। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, क्योंकि आप खुद अब काफ़ी अब ज़ाहिर सी बात है लास्ट सेमेस्टर चल रहा है तो हर बच्चे को समझ होती है। तो जितने भी इनिशियल स्टूडेंट्स हैं उनको मैं बता दूं कि बेटा पीपीएससी ज़ूलॉजी लेक्चररशिप के लिए जो इनिशियल्स होते हैं टेस्ट, वो सारे के सारे यहाँ पे अवेलेबल होते हैं। ओके गाइस, हम वीडियो कंटिन्यू करेंगे बट अजान के बाद इंशाल्लाह। ओके बेटा, हम कंटिन्यू करते हैं। देखें आपको ये प्रैक्टिकल्स जो हैं ये डाटा प्रोवाइड किया जा रहा है, आप इसको लिखिए अपने नोटबुक के ऊपर। अच्छा, तो आपको यहाँ पर आपको बेटा वाइवा देखें, आपको पता है कि बुक के नंबर होंगे जो नोटबुक बनाओगे, वाइवा के होंगे। एक प्रैक्टिकल आपको कंप्लीट लिखने के लिए दिया जाएगा, उसके ऑब्जर्वेशंस, मटेरियल रिक्वायर्ड, उसका प्रोसीजर, प्रिकॉशंस, ये सब कुछ आपको लिखना पड़ेगा। और एक प्रैक्टिकल जो होगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो टू हो सकता है या वन हो सकता है, उसमें हो सकता है कि वो आपसे मुकम्मल तौर पर ना पूछे, उसका कोई पार्ट पूछ लें, या फिर हो सकता है कि आपसे बेटा इसके बारे में कुछ आइडेंटिफिकेशन वाला पूछ लें। बट अगर ऐसा नहीं हुआ तो then फिर वो आपसे एक प्रैक्टिकल के बारे में ही और पूछ लेंगे। ओके मेरे बच्चे, यहाँ पे देखें बेटा आपने करना क्या है, आपने जब भी अपना वाइवा प्रिपेयर करना है या वाइवा के आंसर्स देने हैं तो आपने लीडिंग आंसर्स देने हैं, ठीक है। लीडिंग आंसर्स देने का आपको पहले भी एक बार मैंने समझाया था, फ़ायदा होता है बट नुकसान भी उतना ही ज़्यादा है। लेकिन क्योंकि आप लोगों ने कॉन्फिडेंटली आंसर करने हैं तो आपको हमेशा फ़ायदे का सोचना चाहिए। लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे प्रिपेयर करना होता है वाइवा के लिए।
देखें, आपके पास बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन जितनी ज़्यादा होगी उतने ही ज़्यादा आप कॉन्फिडेंट नज़र आएंगे वाइवा के दौरान। सपोज that अगर मैं आपसे बात कर लेता हूँ कि आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपने उस क्वेश्चन का उस क्वेश्चन का जब आंसर देंगे तो उस आंसर के साथ आपने एक थोड़ा सा पोर्शन इंक्लूड कर देना है, ठीक है, यानी कि जो उससे रिलेटेड ही हो, बट थोड़ी सी चीज़ें आपने उसके अंदर क्या कर देनी है, ऐड कर देनी है। अब जो आपका वाइवा ले रहा है, ठीक है, जो एग्जामिनर है, वो असल में क्या करेगा, वो उसी में से कुछ ना कुछ क्वेश्चंस करने की कोशिश करेगा। But you have to be smart, आपने उससे भी ज़्यादा स्मार्ट रहना है कि उसे लगेगा कि आप फंस गए हो लीडिंग आंसर करके, बट आपने वो लीडिंग आंसर का जो आंसर होगा और उस आंसर का जो कॉन्सेप्ट होगा और उस कॉन्सेप्ट का जो आंसर होगा वो ऑलरेडी प्रिपेयर्ड करके जाओगे। जब आप ये सब कुछ कर लेंगे तो then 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 क्या होगा, वो मैक्सिमम एक क्वेश्चन से तीन या चार क्वेश्चन निकालेगा। उसके बाद उसे फील होगा कि शायद इस टॉपिक के ऊपर आपकी ग्रिप बहुत अच्छी है, तो वो जितने भी यहाँ पर प्रैक्टिकल्स मैंने आपको बताए हैं इनमें से कोई और प्रैक्टिकल में के बारे में भी क्वेश्चन कर सकता है। तो आपने इस सूरत में करना क्या है, आपने इस सूरत में ये जो प्रैक्टिकल होगा इसको भी आप अच्छे से प्रिपेयर्ड करके जाएंगे, राइट। ओके बेटा, तो यहाँ पे देखें ये स्लाइड्स में मूव कर रहा हूँ, आप स्लाइड्स को कॉपी कीजिए, नोटबुक बनाएं अच्छी सी। अच्छा, एक बार कुछ यूँ हुआ था कि जो प्रैक्टिकल की नोटबुक है वो तकरीबन एक बच्चे की लेके जो सर थे वो चले गए, बाकी सब बच्चों की उन्होंने ट्रैश में डाल दी, मीन ज़ाया कर दी, फाड़ दी, बट उस बच्चे की जो नोटबुक थी वो अपने साथ ले गए। तो वो बच्चा बहुत परेशान था शायद कि मैं कुछ मुश्किल में हूँ, लेकिन बेटा ऐसा कुछ नहीं होता है कि अगर जो एग्ज़ामिनर है उसको किसी बच्चे की जो प्रैक्टिकल नोटबुक बहुत ज़्यादा पसंद आती है तो वो उसको लेके जा सकता है, राइट। तो उसमें कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, बल्कि आपको तो खुश होना चाहिए कि इतने बच्चों में से आपकी जो कॉपी है, नोटबुक है, उसको सिलेक्ट कर लिया गया है। तो आपने नोटबुक अच्छे से अच्छे बनाने की कोशिश करनी है। वाइवा मैंने आपको बता दिया है, क्वेश्चंस के बारे में मैंने आपको बता दिए हैं। इसके अलावा ज़ूलॉजी से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन है, अपडेट्स हैं, वो सारी की सारी आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल के ऊपर। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है, आपकी हेल्प हो रही है मटेरियल रिक्वायर्ड में या किसी भी चीज़ में, तो आपने वीडियो को लाइक करना है, लेकिन दोस्तों के साथ शेयर लाजमी तौर पे करेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ शेयरिंग इज़ लर्निंग, ठीक है। शेयर करेंगे तो आप बेटा सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। अगर कुछ भी किस्म की कोई प्रॉब्लम फेस करना पड़ रही है किसी टॉपिक से रिलेटेड, किसी सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आपने क्या करना है, कमेंट सेक्शन में लाजमी तौर पे बताना है। लेकिन कमेंट में एक आधा कमेंट करके बट मत छोड़ देना, क्योंकि होता समटाइम ऐसे है कि जब आप एक आधा कमेंट करते हैं तो then वो नज़र में नहीं आता। तो आपने कमेंट करने हैं कोई तकरीबन तीन चार कर देना एटलीस्ट, और three three four different videos पे करना है। एक वीडियो के ऊपर जब कमेंट करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली जो आईडी होती है यूट्यूब जो मेंबरशिप होते हैं वो ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। तो इस वजह से मैं आपको ये चीज़ें गाइड कर रहा हूँ। ओके गाइस, आपको पता है कि हमारा चैनल नेम क्या है, The Alpha Academy Yazman. वहाँ पर आपको सभी मटेरियल रिक्वायर्ड होगा, जितना भी मटेरियल रिक्वायर्ड है ज़ूलॉजी से रिलेटेड, एडीपी के स्टूडेंट के लिए, बीएससी स्टूडेंट्स के लिए, एमएससी स्टूडेंट्स के लिए, मैट्रिक के लिए, एफएससी के लिए, एमडीकैट के लिए, और इसके अलावा अगर कोई स्टूडेंट जो कि नीट की प्रिपरेशन कर रहा है फ्रॉम इंडिया या जी एग्ज़ाम के लिए, ठीक है, वो सभी जितने भी एग्ज़ाम्स हैं, इंपॉर्टेंट इंटरव्यूज़ हैं, उन सब के बारे में आपको अपडेट इसी चैनल पर अवेलेबल हो जाएंगे। ओके गाइस, इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। स्टे कनेक्टेड एंड अल्लाह हाफिज़।